हेलो दोस्तों, मैं लौट के आ चुका हूँ Martial God के एक न्यू एपिसोड के साथ। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह की न्यू video डेली देखने के लिए। साथ ही साथ इस video को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अब तक हमने Martial God में देखा कि Chu Feng और जीलिंग अजूर प्रोविंस की तरफ आने लग जाते हैं। इस एपिसोड के शुरुआत में हमें Chu Feng और जीलिंग को तेंग प्रोविंस के एक रेस्टोरेंट के अंदर दिखाया जाता है। तभी हमें Chu Feng को दिखाया जाता है जो जीलिंग को कह रहा होता है कि हम बहुत ही कम समय में ही यंग प्रोविंस को छोड़ के इधर आ चुके हैं और बहुत ही कम दिनों में ही हम अजूर प्रोविंस के बॉर्डर को पा लेंगे। मैं सोच रहा हूँ कि अजूर प्रोविंस अब कैसा होगा। तभी जीलिंग Chu Feng को कहने लगती है कि मैं श्योर हूँ कि तुम आने से पहले अजूर प्रोविंस जैसा था वो वैसा ही होगा। तभी हमें जीलिंग और Chu Feng के बगल वाले डेस्क में दो बंदे को दिखाया जाता है। उनमें से एक बंदा कहने लग जाता है, क्या स्वॉर्ड गॉड वैली ने अब तक जेंगटियान को पकड़ा नहीं है? तभी उसके सामने वाला बंदा कहने लग जाता है, नहीं, वो लोग पकड़ नहीं पाए हैं। जेंगटियान ने तो अकेले ही स्वॉर्ड गॉड वैली के यंग मास्टर को मार दिया है और उसका जो ट्रेजर डिवाइन वुड स्वॉर्ड को भी उसने रख लिया है। तभी वो पहला बंदा कहने लग जाता है, तुम्हें क्या पता है यंग वैली मास्टर को अभी तक जलाया नहीं गया है। वो लोग वेटिंग कर रहे हैं जेंगटियान को मारने के लिए और वो लोग सोच रहे हैं कि जेंगटियान के मारने के बाद दोनों को ही एक साथ जलाने के लिए। तभी Chu Feng खड़े होके उन लोगों के पास चला जाता है और उन लोगों को पूछने लगता है, अभी तुम लोगों ने क्या कहा? क्या तुम लोगों ने ये कहा कि जेंगटियान ने मुरन यू को मारा है? तभी वो पहला बंदा कहने लग जाता है, हाँ, स्वॉर्ड गॉड वैली के लोग ये बारे में सस्पेक्ट कर रहे हैं और अगर कोई जेंगटियान के साथ रिलेटेड थे वो लोग भी पकड़े जाएंगे और मारे भी जा सकते हैं। तभी वो दूसरा बंदा कहने लग जाता है, मैंने सुना है वो लोग और एक बंदे को ढूंढ रहे हैं जिसका नाम Chu Feng है। तभी Chu Feng दूसरे आदमी का बात सुन के कहने लग जाता है, क्या Chu Feng? और उन लोगों को धमकाने लग जाता है कि इधर क्या चल रहा है, इसके बारे में तुम लोग जो जानते हो जल्दी से मुझे बताओ। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है स्वॉर्ड गॉड वैली का सीन, जिधर एक रूम के अंदर स्वॉर्ड गॉड वैली का मास्टर अपने यंग मास्टर मुरन यू के फोटो के सामने प्रेयर करके कहने लग जाते हैं, तुम थोड़ा वेट करो, हम जल्दी से जेंगटियान को मार डालेंगे और जिसकी वजह से तुम्हें शांति मिल जाएगी। और मैंने मेरे लोगों को भेज दिया है अजूर प्रोविंस के हज़ार मील के अंदर जो भी लोग होंगे वो लोग उसको मार डालेंगे, जिसकी वजह से जैंगटियान को बाहर आना ही होगा। तभी दिखाया जाता है पीछे से एक आदमी आ जाता है और कहने लगता है, मैं रिपोर्टिंग करने के लिए आ गया हूँ मास्टर। तभी वो आदमी कहने लग जाता है, फैली मास्टर, हम लोगों ने Azure Dragon सेट के और सू फैमिली के सारे टॉम को खोद लिया है और सारा कुछ उधर से निकाल लिया है। तभी फैली मास्टर उस आदमी को पूछने लगता है, वो न्यूज़ क्या सारे जगह में फैल चुका है? तभी वो आदमी कहने लग जाता है, हाँ वो न्यूज़ सारे जगह फैल चुका है, हम सिर्फ Chu Feng और जैंगटियन का वेट ही कर रहे हैं स्वॉर्ड गॉड वैली में, और अगर वो दोनों एक महीने के अंदर इधर नहीं आते हैं तो हम उन लोगों के सेक्ट और फैमिली को टोटली डिस्ट्रॉय कर देंगे। तभी फैली मास्टर उस आदमी को कहने लगते हैं, क्वींस प्रोविंस आने जाने वाले रास्ते को हमारे लोगों को गार्ड देने को बोल दो, जिसकी वजह से हम लोग उन लोगों को स्लो कर सकते हैं। फैली मास्टर का ये बात सुन के वो आदमी उधर से चले जाता है, मगर फैली मास्टर अपने बेटे के तरफ कहने लग जाता है, मुरन क्यों, मैं तुम्हारा रिवेंज लेके ही रहूँगा। तभी हमें दूसरी तरफ Chu Feng और जीलिंग को दिखाया जाता है उस रेस्टोरेंट के अंदर। तभी Chu Feng उन दोनों बंदों को कहने लगता है, क्या सू फैमिली के टॉम को खोद दिया है और उससे सारा कुछ निकाल लिया है। तभी हमें उन दोनों बंदे को दिखाया जाता है जो Chu Feng और जीलिंग के सामने झुके हुए होते हैं। तभी वो पहला बंदा कहने लगता है, हाँ ये सारा कुछ मैंने सुना है और ये सारा कुछ स्वॉर्ड गॉड वैली के वैली मास्टर ने किया है, और इसके बाद उसने टॉम के अंदर जो रिमेनिंग था उसको भी क्रश कर दिया है, जिसकी वजह से शायद वो लोग दोबारा से ज़िंदा ना हो पाए। तभी दिखाया जाता है दूसरा बंदा कहने लग जाता है, हम दोनों को छोड़ दो, हम लोग जो जानते थे अब तक तुमको बता चुके हैं। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है वो दोनों बंदे उधर से भाग चुके होते हैं। तभी जीलिंग Chu Feng को कहने लगती है, Chu Feng हम अब क्या करें, हम क्या डायरेक्ट स्वॉर्ड गॉड वैली जाने वाले हैं? तभी Chu Feng कहने लगता है, हाँ क्योंकि उनके पास मेरे फादर के रिमेनिंग है, इसलिए मुझे उधर जाना ही होगा। तभी जीलिंग कहने लगती है, मगर मुझे लगता है ये सारा कुछ तुम्हें उधर लाने के लिए ही प्लान किया गया है, अगर हम अगर हम किसी प्लान के बिना उधर जाते हैं तो मैं डर रही हूँ कि। तभी अचानक से Chu Feng तेजी से चिल्ला के कहने लग जाता है, मैं जानता हूँ ये एक ट्रैप है, मगर उनके पास मेरे फादर के रिमेनिंग है। तभी हमें जीलिंग को दिखाया जाता है जो Chu Feng के पास जाके कहने लगती है, इस मैटर को जियान डायनेस्टी और क्विंगलिंग रॉयल फैमिली ने भी इग्नोर किया है, शायद वो लोग तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे हैं उधर तुमको उधर पकड़ने के लिए।
और इसलिए हमें फुल्ली प्रिपेयर करना होगा उधर जाने से पहले, नहीं तो हम तुम्हारे फादर के रिमेनिंग को नहीं ला पाएंगे। साथ ही साथ हमें भी प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए हमें पहले स्वॉर्ड गॉड वैली नहीं जाना चाहिए, हमें वापस लौट जाना चाहिए उस माउंटेन में और थोड़ा प्रिपरेशन करने के बाद स्वॉर्ड गॉड वैली को डिस्ट्रॉय करना अच्छा होगा। तभी हमें आधे महीने बाद living mountain tower Azure province के अंदर दिखाया जाता है, जिधर बहुत सारे टॉम को खोद के निकाल दिया होता है और जिसकी वजह से उधर बहुत सारे गड्ढे और कंकाल और बहुत सारे ऐसे वैसे चीज होते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है एक स्टोन में लिखा होता है, Chu Feng तुम्हारे अंदर अगर हिम्मत है तो हमारे स्वॉर्ड गॉड वैली के अंदर आके दिखाओ। तभी Chu Feng उधर के सारे माहौल को देख के कहने लगता है, उन लोगों ने इधर क्या कर दिया। तभी जीलिंग कहने लगती है कि मुझे देखने से लगता है स्वॉर्ड गॉड वैली के सारे लोग इधर से जा चुके हैं। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है Chu Feng नीचे उतर जाता है और अपने फादर के टॉम को ठीक करने लग जाता है और गुस्से से कहने लग जाता है, तुम लोगों ने मेरे फादर के टॉम के साथ जो किया है तुम सारे लोगों को भुगतना होगा। तभी हमें दिखाया जाता है आसमान से बहुत सारी बिजली आने लग जाते हैं। तभी Chu Feng अच्छे तरह उधर देखने लग जाता है कि उधर से एक बंदा बहुत ही तेज़ी से Chu Feng की तरफ आने लग जाता है। तभी हमें थोड़ी देर बाद दिखा जाता है वो बंदा आके Chu Feng और जीलिंग के आगे ही खड़ा हो जाता है। तभी Chu Feng उस बंदे को अपने आगे देख के पूछने लग जाता है, तुम कौन हो? मगर वो बंदा कुछ भी नहीं कहता है। और इधर ही आज का एपिसोड ख़त्म होता है। और क्या ये आदमी Chu Feng का कोई दुश्मन है, क्या वो Chu Feng का दोस्त है? इसको जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ video को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you.